हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टीसी एस के बारे में फाइनली टीसी एस का कोटर थी का रिजल्स आ चुका है और साथ में डिविडेंस का भी एनाउसमेंट आ चुका है तो इन दोनों खबरों के चलते हैं आज हमें टीसी एस में बड़िया तेजी देखने को मिले थी तक्रिबंस 30% के तेजी के साथ आज क्लोजिंग को मिले तक्रिबंद 90 रुपे के बड़ो तरिके साथ क्लोजिंग देखने को मिल रहा है और डीविडेंट्स भी बड़िया दे तो दोस्तो वीडियो के साथ बने रहा है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंक्रेज करना ना भूले और चैनल पे नहीं है तो इसी जैनीन इफॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक आपने हमारा टेलिग्राम चैनल जोई तो quarter 3 का results आया हुआ है और साथ में dividend का भी announcement हमें देखने को मिल रहा है जो कि यहाँ पर TCS ने NST और BST को दोनों को यह quarter 3 का results सब्मिट किया हुआ है तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम dividend की बात करो तो जिसा कि यहाँ पर आप देख सकते मैं थोड़ा यहाँ पर जूम करना को दिया हुआ है company ने और यहाँ पर देखा जाए तो जो finally आपके पास जो dividend आएगा वो तकरीबन तीन फरवरी को आपके पास dividend आ जाएगा ठीक है और यहाँ पर जो record date बताएगी है और तकरीबन 16 January बताएगी है तो दोस्तों यहाँ पर 16 January से पहले आपको TCS के share आपके पा है तो जिसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं consolidated results के उपर आ चुके है और यहाँ पर आपको जो सारी values देखने को मिलेगी जो सारी figures देखने को मिलेगी और इन करोड में देखने को मिलेगी और यहाँ पर हम देखेंगे quarter to quarter किस तरह के results में difference देखने को मिल रहे और year to year किस तर देखने हो मिल रहे हैं यहां पर आपको quarter three का result देखने को मिलेगा यहां पर आपको quarter three 2019 का result देखना को मिलेगा तो यहाँ पर अगर हम total income की बात किरें तो इस quarter में quarter three में जो total income निकल के आ रही हो तक्रीबन 42706 करोड़ का total income निकल के आ रहा है quarter three में और यहाँ पर अगर हम compare करे quarter two के ही सबसे तो यहाँ पर quarter two में जो income रहा था वो तक्रीबन 41,000 करोड के आसपास का इंकम रहा था तो यहाँ पे हमें quarter to quarter basis पे काफी बढ़ी है improvement देखना को मिल रहा है तक्रीबन हमें 1500 करोड के आसपास का इंकम में बड़ोतरी देखना को मिल रहा है तो year to year and quarter to quarter काफी बढ़ी है improvement देखना को मिल रहा है total income में और यहाँ पे अगर हम expense की बात करें तो company ने किस तरह के खर्चे किये है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते है total expense की बात करें तो इस quarter में जो company ने खर्चे किये है वो तकरीबन 3831 करोड के खर्चे किये हुए है और अगर हम previous quarter की सबसे देखे तो quarter 2 में जो company ने खर्चे किये थे वो भी तकरीबन 29620 करोड के आसपास के खर्चे किये थे तो यहाँ पे हमें quarter to quarter basis पे तकरीबन 800-900 करोड का expense बढ़ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो income भी बढ़ा है तो साथ में हमें यहाँ पे खर्चे भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहे और year to year basis पे देखे तो year to year basis पे भी तकरीबन हमें quarter to के सबसे ही देखने को मिल रहा है तकरीबन 29880 करोड का खर्चा देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे हम year to year compare करें तो year to year भी कुछ ज़्यादा हमें खर्चा देखने को नहीं मिल रहा है जो की यहाँ पे हमें income में काफी बढ़िया income देखने को मिल रही है तो यहाँ पे दोस्तों यह plus point यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि company ने खर्चा थोड़ा कम किया है और profit ज्यादा किया है income ज्यादा किया हुआ है तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताना चाहूं तो जो कंपनी ने जितना इंकम किया उसमें से दूस्तों आप एक खर्चा माइनस कर देते हैं तो यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है ओ तकरिबन वोर्यर to year basis पर देखे तो तकरिबन एकज़ार करोड के असपास का में नेट प्रॉफित देखने को मिल रहा है, और पिछले साल की बात कर तो पिछले साल में जो नेट प्रॉफित रहा था ओभी तक्रीबन आठ हजार 140 क Takingör के आसपस का NET Profit रहा था तो यहांपे हमें quarter to quarter basis पे काफी बढ़िया net profit भढ़ता हुआ नजर आ रहा है तक्रीबन आप केसा सकते हैं नेट profit भढ़ता हुआ नजर आ रहा है और year to year basis पे वह तक्रीबन 600 कροड के आसपस का net profit देखने को मिल रहा है तो overall यहाँ पे हमें 8727 करोड का net profit जनरेट करता हूँ हमें TCS नजर आ रहा है और यहाँ पे अगर हम EPS की बात करें दोस्तों तो earning per share ratio यहाँ जो निकल के आ रहा है जिसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 23 रुपे earning per share ratio हमें देखने को मिल रहा है per share company को तकरिबन 23 रुपे 19 पेसे का profit देखने को मिल रहा है जो कि previous quarter की बात कर तो quarter 2 में तकरिबन 20 रुपे के आसपास का earning per ratio था और अगर हम पिसले साल की बात करें तो 21 रुपे 63 पेसे के आसपास का हमें earning per share ratio देखने को मिल रहा था तो यहां पर हमें quarter to quarter basis पे काफी बढ़िया improvement देखने को मिल रहा है और year to year basis पे भी काफी बढ़िया improvement देखने को मिल रहा है जिसा मैं आपको बताया जो dividend announcement किया है कमपनी ने ओच्छे रुपे का announcement किया है जो कि quarter 2 में तकरिबन बारा रुपे का किया था और पिछले साल में पांच रुपे का तो यहाँ पे हमें year to year basis पे तो थोड़ा ज्यादा dividend देखने को मिल रहा है लगिन यहाँ पे हमें quarter to quarter basis पे थोड़ा dividend कम देखने को मिल रहा है तो overall results काफी बढ़िया निकल के आया है जो की दोस्तों देखा जाए तो quarter 3 के results से पहले हमें TCS में काफी बढ़िया तेजी देखने को मिल चुका है discount में ही हमें TCS में तेजी देखने को मिल चुका है quarter 3 के results से पहले तो आगे किस तरह के level of target आते है वो हम चार्ट के उपर analysis करते है तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे है तो जिसा कि आप देख सकते हैं मैं NNC की website के उपर आया है और यहां पर मैंने TCS को search करके रखा हुआ है आज के करोबार की situations की बात कर रहे है तो तकरिबन 3% के आसपास की तेजी के साथ closing देखने को मिली previous closing हुई थी और 3032 रुपे पर previous closing हुई थी और जो opening देखने को मिली तकरिबन 60 रुपे का अमें gap up opening देखने को मिला काफी बढ़िया gap up अपनी हुआ और जो high बनाया वो 3128 का high बनाता हुआ जो हमें TCS नजर आया और लोग की बात करें तो 3060 का हमें low देखना को मिला और finally जो closing हुई वो 3120 रुपे के आसपास closing देखना को मिली तो almost high के आसपासी हमें closing देखना को मिली है जो की पता चल गया था operators लोगों को और बड़े लोगों को कि जो quarter 3 का results आएगा वो 100% बढ़िया ही results आएगा और जो कि आपको पते होगा कि results तो काफी बढ़िया आने ही वाला था तो जिसके चलते आज हमें बढ़िया तेजी देखना को मिली है और बड़िया आज हमें momentum TCS में नजर आये था और यहां पे अगर हम deliver percentage की बात कर रहे है तो जो quantity trade हुई हो तकरीबन 58,000,000,000 के आसपस हमें quantity trade होती भी देखना को मिली जिसमें से deliver quantity की बात कर रहे तो 70,000,000,000,000 quantity हमें deliver quantity देखना को मिल रहे है deliver percentage निकल के आ रहे है और तकरीबन 30% के आसपस के deliver percentage देखना को मिल रहे है तो काफी बड़िया deliver percentage के है सकते है काफी बड़िया delivery उठाई गई है PCS में दोस्तो अब हम चार्ट के उपर एक नजर करते है और देखते हैं किस तरह के level और target PCS में आ सकते है तो जिसे कि आप देख सकते हैं जिरोता के platform के उपर आया है और यहाँ पर मैंने TCS का chart open किया हुआ है और यह चार्ट यहाँ पर मैंने one day के time frame पर open किया हुआ है और यहाँ पर मैंने कुछ line ने draw करके रखे और levels भी identify करके रखे जिसके माध्यम से हम जाने की कुशिस करते है कि next किस तरह के level और target हमें देखने को मिल सकते है और दोस्तों आप TCS में खरिदारी करना चाहते है तो अभी बिल्कुल किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी ना करे आपको correction देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पर quarter से के result से पहले ही आपको TCS में discount में बढ़िया तेजी देखने को मिल चुके है तो correction तो आना definitely आएगा ही दोस्तों तो आपको wait and watch करना है और यहाँ पर हम चार्ट के उपर नजर करेंगे तो हमें बढ़िया सा एक up trend देखने को मिल रहा है और COVID-19 और lockdown के टाइम पर TCS ने जो लोग बनाया था वो तकरिबन 1530 रुपे के असपास का लोग बनाया था और आज हमें जो closing देखने को मिली वो तकरिबन 3122 रुपे के असपास हमें closing देखने को मिली थी तो यहां पर मैं चार्ट को थोड़ा zoom करना चाहूंगा और यहां पर मैं resistance level की बात कर रहा है तो उपर के level पे तो कोई resistance level देखने को नहीं मिल रहा है आज जो high बनाया था वो 3128 रुपे का high बनाया था तो वो ही level आपको Monday को एजे resistance की तरह देखने को मिल सकता है लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरह से results निकल के आया है तो यह registration level पे आपको Monday को break होता है देखने को मिल सकता है और support level की बात कर तो जो support level निकल के आ रहा है तकरिबन 2950 रुपे का और उसके नीचे 2850 रुपे का असपास यह काफी strong support level के सकते 2850 रुपे का दोस्तों मुझे लगता है कि आज नहीं तो कुछ दिन बाद आपको थोड़ा बूद correction देखने को मिलेगा TCS में तब दोस्तों आप खरीद़ारी कर सकते है अगर 2850 के आसपास आता है तब आपको खरीद़ारी करनी चाहिए ऐसी मेरी राई रहेगी ठीक है और चाहेत दोस्तों तो जब भी correction आता है थोड़ा थोड़ा तो उस टाम पे आप थोड़ी थोड़ी quantity खरीद सकते है TCS में और भी आपको बढ़िया तेजी देखने को मिल सकते है लेकिन यहां पे तो जिस तरह से यहां पे तेजी बनी हुई है तो मुझे लग रहा है कि यह results के पहले कि दोस्तों discount में तेजी देखने को मिल चुके है तो थोड़ा बहुत correction तो आएगा तो correction के time पे आपको खर कर सकते है और जो काफी strong support level है वो 850 रुपे का इस support को TCS को break करना मुझे आसान नहीं लग रहा है काफी strong support level है जैसा कि यहां पे आप देख सकते ही लेवल एजस रेजिस्टरंस की तरह देखने को मिला था और कुछ दिन पहले यही resistance level आपको break होता हो देखने को मिला है तो य अपने financial advisor की सला ले आप अपना भी analysis कर रहे है उसके बादी दोस्तो position बनाएए तो इन लेवल को आप watch out कीजिए और आप अपना भी analysis कीजिए उसके बादी दोस्तो position बनाएए वीडियो अच्छा लगा हो तो like करके encourage करना ना भूले और चैनल पे नहीं है तो ऐसी genuine information पाने क के लिए चैनल को जरू सब्सक्राब कीजिए और अभी तक आपने हमारा टेलिग्राम चैनल जोइन नहीं किया है तो link description box में मिल जाएगा वहां से आप टेलिग्राम चैनल भी जोइन कर सकते है तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों thank you again for watching this वीडियो